नमस्कार, मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। आज मैं आपको orange cake कैसे बनाते हैं वो दिखाऊंगी। पहले हम केक बनाएंगे, उसके बाद उसे चॉकलेट और Whipped cream से सजाएंगे। देखते हैं कैसे बनता है ये इजी और सिंपल orange cake. सबसे पहले हम अपने ड्राई Ingredients निकाल लेंगे। इसके लिए हमें चाहिए तीन कप Maida, ये पहला कप है, दूसरा और ये तीसरा। सारे मेजरमेंट्स हम इसी सेम कप से करेंगे। अब हम इसमें डालेंगे तीन चौथाई छोटे चम्मच से Baking powder, एक तिहाई छोटे चम्मच से Baking soda और एक चुटकी ये पीला कलर। कलर ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। इन सबको डाल के हम अच्छे से छान लेंगे। अब इसे साइड रख देंगे। अब हम अपने वेट Ingredients को निकाल लेते हैं। सबसे पहले एक कप चीनी, आधा कप रिफाइन, एक कप दूध। अब हमें चाहिए आधा कप संतरे का जूस, तो इसे हम साइड करेंगे और एक संतरा लेंगे। इस तरीके से इसे बीच से कट करेंगे और हम जूस निकालेंगे। इसके लिए एक बाउल लीजिए और इस तरीके से छन्नी को प्लेस करके हम संतरे को इस तरीके से प्रेस करेंगे और इसका जूस निकालेंगे। हम इसे दूसरे हिस्से को भी इसी तरीके से इसका जूस निकाल लेंगे। अब हम एक चम्मच से इसे प्रेस करके इस तरह से दबा दबा के जूस निकाल लेंगे। ये जूस आधा कप है, मैं आपको नाप के दिखाती हूँ। देखिए, इसे भी हम ग्राइंडर जार में डाल देंगे और इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। ये अच्छे से ग्राइंड हो गया है, इसे भी हम साइड रखेंगे। अब अपने केक टिन को हम ग्रीस कर लेंगे। इसके लिए हम एक छोटा चम्मच रिफाइन लेंगे और इसे अच्छे से हाथ से इस तरीके से हर तरफ लगा लेंगे। अब इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच Maida और इसे अच्छे से डस्ट कर लेंगे और ये जो एक्स्ट्रा Maida रह गया है उसे हम हटा लेंगे। डस्ट करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तभी आपका केक आसानी से बाहर आ जाएगा। अब हम अपने बर्तन को प्रीहीट कर लेंगे। अब हम अपने ड्राई Ingredients में वेट Ingredients को मिक्स करेंगे। इसे अच्छे से निकाल लें।
और पहले हम इस तरीके से धीरे-धीरे इसे मिलाएंगे ताकि Maida जो है वो बाहर ना आए। अब हम थोड़ा सा स्पीड बढ़ा देंगे। इस तरीके से आप मिलाते रहिए। जब वेट और ड्राई दोनों इंग्रेडिएंट अच्छे से मिल जाएं, हमें उसी समय मिक्सिंग रोक देना है। ओवर मिक्स बिल्कुल नहीं करना है। ओवर मिक्स करने से केक जो है वो स्पंजी नहीं रहता है, कभी-कभी अच्छे से फूलता नहीं है। तो याद रखिए ये कंसिस्टेंसी जो है वो बिल्कुल परफेक्ट है और ओवर मिक्स बिल्कुल नहीं करना है। अब हम इसे अपने केक टिन में डाल देंगे। आप इस तरीके से धीरे-धीरे करके केक टिन में डालिए। बैटर की जब कंसिस्टेंसी अच्छी होती है तो उसे टैप करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, वो खुद ब खुद केक टिन का शेप ले लेता है। अब हम इसे अपने प्री हीटेड बर्तन में डालेंगे और लो फ्लेम पे 45 से 50 मिनट तक के लिए बेक होने देंगे। जब 45 मिनट हो जाए तो आप एक बार ज़रूर बीच में चेक कर लीजिए। कभी-कभी केक 45 मिनट में भी होता है और कभी 50 मिनट पे भी होता है। देखिए ये केक बहुत अच्छे से बेक हो गया है। अब हम इसे निकाल लेंगे। केक को निकालने के बाद 10 मिनट के लिए हम इसे ठंडा होने के लिए रखेंगे और 10 मिनट के बाद इसे हम डीमोल्ड करेंगे। केक अभी भी थोड़ा सा गर्म है तो आप इस तरीके से इसे डीमोल्ड कीजिए। अब इसे मैं सीधा कर देती हूँ। इसे करीब 3 से 4 घंटे के लिए ठंडा होने रखेंगे।
Baking powder और बेकिंग सोडा देते समय हम थोड़ा कंफ्यूज होते हैं कि टीस्पून और टेबल स्पून में किससे डालें। तो ये टेबल स्पून है और ये टीस्पून है। मैंने बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर इस टीस्पून से दिया है। देखिए इसकी लंबाई 4 सेंटीमीटर है और ये टेबल स्पून है और ये थोड़ा बड़ा है और ये छोटा है। अब मैं कप के बारे में बताती हूँ। ये नॉर्मल साइज़ का कप है और इसकी लंबाई जो है वो 6 सेंटीमीटर है, मतलब कि 6 सेंटीमीटर। तो आप उस हिसाब से नाप के डालिए। केक हमारा ठंडा हो गया है। अब मैं इसे सजाऊंगी। सबसे पहले हम इसे बीच से इस तरीके से स्लाइस कर लेंगे। इक्वल पार्ट्स में करिए। आप चाहें तो इसके 3 स्लाइसेस भी बना सकते हैं, मैंने 2 बनाया है।
अब हम इस पर डालेंगे Sugar syrup. ये दो चम्मच चीनी और चार चम्मच पानी है। सिर्फ इसे मिक्स कीजिए और Sugar सिरप तैयार है। इसे अच्छे से हम दोनों लेयर्स पे लगा लेंगे। अच्छी तरह से इसे स्प्रेड करके दोनों लेयर्स पे लगा लीजिए।
अब हम इसके ऊपर Whipped क्रीम लगाएंगे। इस तरीके से आप Whipped क्रीम को भी इस पर स्प्रेड कर लीजिए। आप चाहें तो इस पर बहुत ज़्यादा Whipped क्रीम लगा सकते हैं, चाहें तो थोड़ा कम लगाइए। जब केक कटता है तो बहुत खूबसूरत दिखता है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। अब हम एक संतरा को इस तरीके से छील लेंगे और चाकू से ऐसे कट करेंगे और अंदर का जो ये पार्ट है हम इसे निकाल के इस तरीके से केक पे सजा लेंगे। इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। देखिए, इस तरीके से कट करेंगे और अंदर का हिस्सा इस तरह से निकाल के हम केक के ऊपर अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। संतरे के पीसेस को मैंने इस तरीके से इसलिए कट किया है ताकि स्किन बाहर आ जाए और खाते समय ये बिल्कुल स्मूथ लगे। स्किन रह जाने से ये स्मूथ नहीं लगेगा और थोड़ा सा चूई हो जाएगा। अब हम केक के इस स्लाइस को इस तरीके से रख सकते हैं या फिर थोड़ा सा टेस्ट और बढ़ाना है तो इसके ऊपर Whipped क्रीम इस तरीके से लगा देंगे। अच्छे से चारों तरफ हम इसे स्प्रेड कर लेंगे। देखिए, हर तरफ लग गया है। अब हम इसे इसके ऊपर इस तरीके से रख देंगे और थोड़ा सा हल्के हाथों से इस तरीके से दबाना है। अब ये बहुत अच्छे से चिपक गया है। अब हम Whipped क्रीम से केक को अच्छे से कवर कर लेंगे, यानी कि हर तरफ हमें Whipped क्रीम को इस तरीके से स्प्रेड कर लेना है। चारों तरफ हमें इसे पहले लगा लेना है। धीरे-धीरे करके चारों तरफ लगा लेंगे। जब चारों तरफ से Whipped क्रीम से केक इस तरीके से कवर हो जाए तब हम इसकी फिनिशिंग करेंगे। फिनिशिंग का मतलब ये जो एजेस हैं उन्हें हमें शार्प करना है, मतलब कि हर तरफ से एजेस बिल्कुल शार्प दिखने चाहिए। देखिए, फिनिशिंग कंप्लीट हो गई है। अब मैं Chocolate ganache से इस तरीके से ड्रॉप्स बनाऊंगी। Chocolate ganache की रेसिपी मैंने पहले शेयर की हुई है और मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उसकी लिंक डाल दी है, तो आप वहाँ से भी देख सकते हैं।
चॉकलेट हम सबको बहुत पसंद है, इस वजह से थोड़ा सा decoration मैंने चॉकलेट से भी किया है। देखिए ये कितना सुंदर लग रहा है। अब मैं कुछ फूल बनाऊंगी केक के ऊपर। इसके लिए मैंने स्टार नोज़ल का यूज़ किया है और ये जो फ्लावर बन रहा है उसमें मैंने वाइट और येलो दोनों ही कलर के Whipped cream को यूज़ किया है ताकि जो फ्लावर है वो बहुत खूबसूरत दिखे और केक बहुत अट्रैक्टिव लगे। केक जो है वो बिल्कुल रेडी हो गया है, आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत लग रहा है। मैं अब आपको इसे कट करके दिखाती हूँ। देखिए, आप घर पे बहुत आसानी से इस तरह से केक बना सकते हैं। आप इस लेयर्स को देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। मैं आपको पूरा केक उठा के नज़दीक से दिखाती हूँ। देखिए, चॉकलेट ड्रॉप्स और ये फूल, बहुत आसान है इसे बनाना। सिर्फ कुछ चीज़ों को ध्यान में रखना है, जैसे जब हम केक बनाते हैं तो Baking powder और Baking soda का मेजरमेंट जो है वो बिल्कुल प्रॉपर होना चाहिए और जो Whipped cream हम यूज़ करते हैं वो अच्छे क्वालिटी का होना चाहिए। और हाँ, केक को सेट होने के लिए थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रखें, लगभग आधे घंटे के लिए। उसके बाद आप इसे खाइए, एंजॉय कीजिए और एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। ये बहुत आसान है बनाना। मेरी ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए।